Hello everyone, welcome to the superfast revision series. आज के वीडियो में हम बात करेंगे जितने भी इनऑर्गेनिक NMR से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें से जैसे कि ईएसआर, मोसबार वगैरह तो मैं आपको करवा चुकी हूँ। NMR की हम बात करेंगे। Hetronuclear NMR बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। और मैं यहाँ पे जितने कुछ एक क्वेश्चंस के थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। बेसिक मैं आपको मान के चल रही हूँ कि आपको NMR का बेसिक पता है, ठीक है। अगर आपको NMR बेसिक नहीं पता तो उसका लिंक मैं यहाँ पे दे दूँगी, आप वो चेकआउट कर लेना। लगभग सिमिलरिटी होती है, आपको splitting वगैरह से कंसेप्ट समझ में आ जाएंगे, ठीक है। सो देखो, फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये है कि the number of lines shown by the B H three part of the molecule P H three P P B H three the H one and B one B eleven N M R spectra are. दोनों की आई वैल्यू आपको दी हुई है। मोस्टली आपको आई वैल्यू गिवन ही होती है, सो आपको उसको लेकर टेंशन की बात नहीं है। तो आपको number of N M R signals बनाने हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे कि P H three P eleven B H three में इसकी स्ट्रक्चर में देखो कैसा है कि ये फॉस्फोरस किससे अटैच है, पी एच थ्री से अटैच है, और ये फॉस्फोरस किससे अटैच है, बोरोन से, और बोरोन से आपके तीन हाइड्रोजन अटैच है। तो आपको बताना है एच वन NMR बताना है और बोरोन NMR में आपको बताना है कि सिग्नल कितने आएंगे। तो हम सबसे पहले अगर हम एच वन NMR की बात करें तो देखो ये फॉर्मूला क्या होता है नंबर ऑफ सिग्नल का, to N I plus one होता है, राइट। सो तो देखो सबसे पहले आपका हाइड्रोजन किससे अटैच है, बोरोन से अटैच है, और बोरोन आपका फॉस्फोरस से अटैच है। तो यहाँ पे जो आपका हाइड्रोजन है वो क्या देगा, उसका जो सिग्नल होगा वो स्प्लिट होगा आपके बोरोन से भी और आपके फॉस्फोरस से भी। तो अगर हम इसका फॉर्मूला लिखेंगे तो फॉर्मूला क्या है, two N I plus one into two N I plus one. ये दोनों दो बार हमने फॉर्मूला क्यों लिया कि एक बार हमने लिया है बोरोन के लिए, एक बार हमने लिया है हमारे फॉस्फोरस के लिए। तो देखो सबसे पहले अगर हम बोरोन की, की वजह से इसका एच वन NMR की splitting देखेंगे तो कितना होगा, नंबर ऑफ आपके बो, आपके बोरोन कितने हैं, वन इंटू आप यहाँ पे आई की वैल्यू कितनी है बोरोन के लिए, three by two plus one into, अब यहाँ पे नेक्स्ट हम फॉस्फोरस का लेंगे तो फॉस्फोरस के लिए कितना आएगा, टू इंटू फॉस्फोरस कितने हैं, one into one by two plus one, ठीक है। फिर आप इसको जब सॉल्व करोगे तो आपको टोटल कितना आएगा, four into two is equal to eight signal, right. ये आया आपका एच वन NMR, क्योंकि H one N M R किसकी वजह से स्प्लिट हुआ आपका, फॉस्फोरस एंड बोरोन की वजह से। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे यहाँ पे बी इलेवन NMR के बारे में, सो देखो यहाँ पे भी बोरोन किससे अटैच है, हाइड्रोजन से अटैच है और फॉस्फोरस से अटैच है। तो सबसे पहले इसका splitting किससे होगी, अगर हाइड्रोजन के लिए लेंगे तो टू इंटू हाइड्रोजन कितने हैं, थ्री, तो यहाँ पे एन की जगह हम लिखेंगे थ्री इंटू एच, आई की वैल्यू हाइड्रोजन के लिए कितनी होती है, one by two plus one Into two into phosphorus के लिए वन वन नंबर है और आई की वैल्यू कितनी है one by two plus one, ठीक है। अब यहाँ पे आप सॉल्व करोगे तो भी आपको क्या मिलेगी value is equal to eight. तो टोटल आपको दोनों ही एच वन और B one eleven N M R में कितने सिग्नल मिले, one eight and eight signal मिले। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट होगा। तो सिंपली आपके बी एच थ्री के लिए सिग्नल्स पूछे थे इन्होंने, फॉस्फोरस यहाँ पे क्योंकि nmr एक्टिव है इसलिए ये भी क्या करेगा, इनको स्प्लिट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी आपका thirty one P N M R से है। आपको कंपाउंड दिया हुआ है two two six six N four P four C L four N M E two four. इसके लिए आपको सिग्नल बताने हैं। तो अगर आपकी स्ट्रक्चर बनाओगे तो कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर होगी। सबसे पहले आपको देखना है कि सेम फॉस्फोरस एटम कितने हैं और डिफरेंट कितने हैं, क्योंकि यही मेन होता है, जो सेम होते हैं वो सेम सिग्नल देते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे तो ये जो दो आपके फॉस्फोरस है, यहाँ पे आपका N M E two below the plane है, यहाँ पे C L below the plane है, तो ये दोनों अलग हुए। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनमें भी एक एन एम ई टू तो कहाँ है, बिलो दी प्लेन है, तो मतलब ये दोनों सेम हुए, ये दोनों सेम हुए, तो मतलब आपके पास में टू टाइप ऑफ फॉस्फोरस है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो दो एक जैसे है और दो एक जैसे है। अगर आप दोनों के सिग्नल की बात करोगे तो वही हमारा फॉर्मूला लगाना है two N I plus one वाला। तो ये अलग अलग अपना देंगे। तो हम अगर पी ए टाइप के लिए निकालेंगे तो हम क्या लिखेंगे, two into same A type वाले कितने हैं, दो इंटू टू इंटू इनका आई वैल्यू। तो फॉस्फोरस का आई वैल्यू कितना होता है, वन बाय टू। कुछ एक के आपको याद भी रखने पड़ते हैं, सिंपली अगर कोई डिफरेंट होता है तो ये आपको देते हैं, जैसे कि आपको दिया हुआ होता है बोरोन वगैरह का, कई बार नहीं दिया होता तो आपको याद रखना है हाइड्रोजन फॉस्फोरस इनका वन बाय टू होता है, तो इन कितना है one by two plus one, तो ये क्या देगा आपका थ्री सिग्नल, यानी कि ये क्या देगा ट्रिपलेट। इसी टाइप से अगर आप पी बी के लिए निकालोगे जो बी टाइप के लिए है तो उनके लिए भी आप देखो तो कितना आएगा, वो भी इनका नंबर कितना है टू इंटू एन की वैल्यू कितनी है, दो है, ये भी दो टाइप सेकंड टाइप के, इंटू आई वैल्यू भी कितनी है one by two N plus one, so ये भी कितना देगा आपको ट्रिपलेट देगा। तो देखो आपको क्या मिल रहा है, दोनों के लिए दो अलग अलग ट्रिपलेट मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है two triplet, this is the correct correct answer. Next जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपको बहुत सारा लेंथी सा दिया है, कई सारे डर के छोड़ देते हैं। ऐसे क्वेश्चनों में डरना मत, सिर्फ ध्यान से देखना, बहुत ईजी होता है इनऑर्गेनिक nmr को सॉल्व करना। द रिएक्शन दी हुई है वो आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना, आपको सिर्फ ये देखना है कि इसने क्या बोला है, थर्टीन पी nmr स्पेक्ट्रा बताना है आपको, पी थ्री आई फाइव का कौन सी स्ट्रक्चर होगी ये बताना है। और ये nmr क्या देता है, एक डबलेट एंड ट्रिपलेट, तो मतलब ये दो सिग्नल दे रहा है। नंबर ऑफ सिग्नल कितने हैं, टू। अब देखो नंबर ऑफ सिग्नल कितने हैं उतने ही क्या होंगे, टाइप ऑफ डिफरेंट एटम। तो जितने ही नम, दो सिग्नल है इसलिए दो टाइप के आपके पास क्या होंगे, फॉस्फोरस होंगे। तो इनमें से आपको देखना है कि दो टाइप के फॉस्फोरस किसमें है। जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन अगर आप देखोगे तो एनवायरनमेंट कैसे चेक करते हैं कि जैसे कि ये फॉस्फोरस है, ये एक डबल बॉन्ड से अटैच है, एक आयोडीन से अटैच है, तो ये एक अलग टाइप का फॉस्फोरस हो गया। ये वाला दो आयोडीन से और एक सिंगल बॉन्ड एक डबल बॉन्ड से अटैच है, तो ये एक अलग टाइप का हो गया और इसका एनवायरनमेंट भी अलग हो गया, तो ये तीन टाइप के हो गए, तो ये इनकरेक्ट हो गया। सेकेंड ऑप्शन देखो, ये दो आयोडीन से and double bond single bond है, तो इसका एक एनवायरनमेंट हो गया। ये वाला देखो, ये सभी से सिंगल बॉन्ड से अटैच है, तो इसका एक सेकंड एनवायरनमेंट हो गया। और अगर इसकी स्ट्रक्चर देखोगे तो यहाँ पे दो आयोडीन है, यहाँ पे एक ही आयोडीन है, इसलिए इसका भी क्या हो गया, एक अलग एनवायरनमेंट हो गया, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। थर्ड ऑप्शन में देखो बहुत ईजी है कि देखो यहाँ पे भी दोनों आयोडीन अटैच है, यहाँ पे भी दोनों आयोडीन अटैच है, तो ये दोनों कैसे हो गए, एक ही टाइप के फॉस्फोरस हो गए। और यहाँ पे ये वाला फॉस्फोरस अलग टाइप का फॉस्फोरस हो गया, तो यहाँ पे आपको कितने सिग्नल मिलेंगे, टू सिग्नल मिलेंगे। ऐसे यहाँ पे देखोगे तो ये सभी अलग टाइप के हैं, इसलिए आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट जो है इसमें आपका फॉस्फोरस एंड बोरोन दोनों nmr का मिक्सचर है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको कपलिंग को समझना पड़ेगा। अज्यूमिंग that जो आपका पीएच कपलिंग है वो पीबी से ज़्यादा है। पीएच जिसका कपलिंग ज़्यादा होता है ना, कपलिंग कांस्टेंट की वजह से ही क्या होते हैं, सिग्नल स्प्लिट होते हैं। जितना ज़्यादा कपलिंग कांस्टेंट होगा उतना ही वो ज़्यादा स्प्लिट करेगा। That mean कि पहले जो splitting होगी वो किसके थ्रू होगी, हाइड्रोजन के थ्रू, क्योंकि इसका कपलिंग कांस्टेंट ज़्यादा है, उसके बाद में बोरोन के थ्रू होगी। तो आपको बताना है थर्टीन वन पी NMR बताना है। तो देखो फॉस्फोरस किससे अटैच है, हाइड्रोजन से भी अटैच है और बोरोन से भी अटैच है, तो दोनों की वजह से इसका सिग्नल स्प्लिट होगा। सबसे पहले हाइड्रोजन की वजह से इसका splitting होगा। तो देखो सबसे पहले जब हाइड्रोजन की वजह से splitting होगा तो आप फॉर्मूले में वैल्यू रखेंगे to N I plus one में, तो क्या मिलेगा, टू इंटू हाइड्रोजन कितने हैं आपके, थ्री इंटू आई की value one by two plus one, ठीक है। तो यहाँ पे ये कट हो गया, तो आपको क्या मिलेगा, four signal. Four signal that mean इसको हम बोलते हैं क्वाड्रेट। अब देखो फोर सिग्नल आपको जब क्वाड्रेट के लिए मिलता है तो आपको आई वैल्यू देख के उसका intensity रेशियो निकालना पड़ता है, ठीक है। ये मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, एक बार मैं आपको यहाँ पे सिर्फ शॉर्ट में बताती हूँ कि जब आपका आई वैल्यू हाफ होता है तो ठीक है, तो intensity रेशियो यहाँ पे फोर के लिए कैसा आएगा, one is to three is to three is to one आएगा। इसको ये वाला इंटीग्रल आपका बहुत सिंपल होता है कि देखो वन एक सिग्नल आया, दो सिग्नल आपके वन इज टू वन में आते हैं, फिर आपका one is to two is to one में आता है, फिर आपका one is to three is to three is to one में आता है। और ये अगर आपका आई वैल्यू वन है, ठीक है, तो ये जो आपका फोर सिग्नल है इनकी intensity क्या रहती है, इक्वल रहती है, ठीक है।
सो देखो यहाँ पे जो splitting होगी वो आपको कैसी मिलेगी, one is to three is to three is to one मिलेगी, क्योंकि हाइड्रोजन के लिए आई वैल्यू कितनी होती है, हाफ होती है, इसलिए ये वाली रेशियो में मिलेगी। सो देखो यहाँ पे intensity रेशियो that mean कि पीक की हाइट कितनी है। फर्स्ट ऑप्शन में देखोगे तो दो सिग्नल मिल रहे हैं, पहली बात तो चार सिग्नल मिल रहे थे, यहाँ पे दो कैसे मिल रहे हैं, गलत हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे भी दो सिग्नल मिल रहे हैं, ये भी गलत हो गया। यहाँ पे देखो यहाँ पे चार सिग्नल है, यहाँ पे भी चार सिग्नल है। अब ये जो इंटरनल splitting हुई है ये बोरोन की वजह से हुई है। चार सिग्नल का रेशियो कैसा होना चाहिए, one is to three is to three is to one होना चाहिए, मतलब कि इस तरह से एक की हाइट वन, फिर इसकी इसके तीन गुनी, फिर तीन गुनी एंड फिर वन, ठीक है, इस टाइप का रेशियो होना चाहिए। यहाँ पे आप देखो सभी का रेशियो कैसा है, इक्वल है, ठीक है, और जो इंटरनल splitting हुई है उसका रेशियो अप एंड डाउन है, ठीक है। तो आप सीधा ही बता सकते हो कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा क्योंकि इस तरह से splitting हो रही है। फिर भी हम बोरोन के लिए भी देख लेते हैं, जब बोरोन की वजह से सेकंड splitting होगी पीक के अंदर तो वो कैसे होगी, यहाँ पे आई की बोरोन के लिए आई की वैल्यू कितनी होती है, थ्री बाई टू, बोरोन का नंबर कितना है वन, तो two into one into three by two plus one. So यहाँ पे क्या आया आपको, वैल्यू कितनी आई इसका फोर, यानी कि यहाँ पे भी ये इसको फोर सिग्नल में स्प्लिट करेगा, बट बोरोन जब स्प्लिट splitting करेगा तो वो उसका रेशियो कितना आएगा आपका, इक्वली रेशियो में वो उसको स्प्लिट करेगा। सो ये यहाँ पे देखो सभी की intensity क्या है, जो इंटरनल splitting हुई है वहाँ पे आपको इक्वल splitting देखने को मिली है, इसलिए आपका fourth option correct, third option correct है। Next is your nineteen F N M R से एक क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो आपको सी एल एफ थ्री की स्ट्रक्चर और उसका सिग्नल्स बताना है। तो देखो सबसे पहले आपको वेस्पर थ्योरी आनी चाहिए, थोड़ा सा स्ट्रक्चर अगर आपको पता हो तो आपको पता है कि इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, टी शेप टाइप स्ट्रक्चर होती है। जैसे कि ये आपका क्लोरीन है, यहाँ पे ये कुछ इस तरह से देखो, ये आपका क्लोरीन, यहाँ पे ये आपके लोन पेयर, दो लोन पेयर आ गए, ये आपका एफ एफ एंड ये एफ, ठीक है। तो ये कैसी स्ट्रक्चर है, एक टी शेप टाइप स्ट्रक्चर है। तो आपको ये तो पता चल गया कि ये प्लेनर नहीं है, पिरामिडल नहीं है, टी शेप ही है। तो दो ऑप्शन तो आपके यूं ही कट हो गए, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके स्पेक्ट्रा की। तो देखो जब आपको मैंने बताया था कि अब आपको देखना है एनवायरनमेंट की सेम कैसे होंगे, तो देखो ये आपका कहाँ है, इक्वेटोरियल पे है, ये दोनों आपके एक्सियल पे है, तो ये दोनों सेम एनवायरनमेंट वाले हैं और ये डिफरेंट है। तो आपके दो टाइप के यहाँ पे फ्लोरीन प्रेजेंट है, ये है एफ ए और ये है एफ बी। तो अगर हम एफ ए के लिए splitting की बात करेंगे तो एफ ए के लिए जो सिग्नल आएगा वो कितना आएगा, two into one into one by two plus one is equal to, ये क्या देगा आपको, एक डबलेट, ठीक है। इसने क्या दिया, टू सिग्नल यानी कि डबलेट दिया, ठीक है। और ये दोनों एफ कितने हैं, इनके नंबर कितने हैं, टू, तो ये कितने देंगे, two into two into one by two plus one is equal to, ये क्या देंगे आपको, एक ट्रिपलेट देंगे, ठीक है। तो आपको देखना है कि डबलेट एंड ट्रिपलेट आपको कहाँ मिल रहा है। ऑप्शन नंबर वन में आपको one doublet and one triplet आपको मिल रहा है, ठीक है। Next question is the nineteen one F N M R से ही आपका क्वेश्चन है। ये आपको पूछ रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपको मेरिडोनियल एंड फेशियल टाइप के पूछता है। तो meridional R H C L three F three के लिए आपको बताना है कि कितने सिग्नल आएंगे। तो मेरिडोनियल कुछ इस तरह का होता है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मेरिडोनियल that mean कि देखो जब आपको कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर मिले, देखो ठीक है, और ये तीनों फ्लोरीन कुछ इस तरह से है। ये भी हो सकता है कि ये क्लोरीन फ्लोरीन की जगह पे हो और फ्लोरीन क्लोरीन की जगह वो सिमिलर ही है, ठीक है, ये दोनों सेम स्ट्रक्चर है। इसको हम क्या बोलते हैं, मेरिडोनियल। और अगर ऐसा होगा कि सारे फ्लोरीन एक साइड आ गए, क्लोरीन सारे एक साइड चले गए, तो उसको हम बोलते हैं फेशियल स्ट्रक्चर, ठीक है। फेशियल आपका कुछ इस तरह से होता है, मैं आपको बता देती हूँ कि आपका फ्लोरीन, ये भी आपका फ्लोरीन, ये आपका फ्लोरीन एंड आपका क्लोरीन, क्लोरीन अगर एक साइड पे चला जाए तो ये होता है फेशियल और ये होता है मेरिडोनियल। तो आपको मेरिडोनियल के बारे में पूछा है, फेशियल को कट करो। तो मेरिडोनियल में आपको nineteen one F N M R की स्ट्रक्चर बता रही। यहाँ पे इफ़ यू कैन सी कि आपके फ्लोरीन कितने टाइप के हैं, ठीक है। अगर आप नंबर ऑफ फ्लोरीन देखोगे, जैसे कि इसमें आपके लिए बहुत ज़्यादा इजी रहेगा कि दो तो कहाँ पे आ गए आपके एक्सियल पे आ गए और एक कहाँ है आपका इक्विटोरियल पे है। तो आपके पास में दो टाइप के हैं, ये एफ ए और F B, two type of fluorine atom आपके पास में है। तो सिग्नल भी कैसे मिलेंगे आपको, दो ही सिग्नल मिलेंगे, ठीक है। अब दोनों सेम देंगे कि अलग देंगे वो देखना है। जो इक्विटोरियल वाला है वो कैसे देगा, देखो उसके पास में क्या है, रोडियम है, इसके थ्रू इसकी क्या होगी, splitting होगी, ठीक है। सबसे पहले जब जब हम एफ ए के लिए अगर निकालते हैं, ठीक है, एफ ए के लिए मैं निकाल रही हूँ, तो एफ ए के लिए सबसे पहले splitting किसके थ्रू होगी, आर एच के थ्रू होगी। क्यों? क्योंकि कपलिंग कांस्टेंट किसका ज़्यादा है, आर एच का ज़्यादा है एफ एफ बॉन्डिंग से, ठीक है। तो सबसे पहले हम two N I plus one में रखेंगे, टू इंटू रोडियम की वैल्यू कितनी है, नंबर कितने हैं, वन इंटू आई की वैल्यू कितनी होती है, हाफ प्लस वन। तो ये कितना इसको स्प्लिट करेगा, ये इसको टू सिग्नल में, यानी कि डबलेट। इस तरह से इसने इसको स्प्लिट किया। अब इन डबलेट्स की फर्दर splitting होगी किसके थ्रू, आपके सेकेंड फ्लोरीन के थ्रू, ये जो इक्विटोरियल है इसके थ्रू होगी। तो देखो टू इंटू इसका नंबर कितना है, one into one by two plus one, तो ये splitting इसने इसकी किस में कर दी, डबलेट में। तो मतलब इन दो सिग्नल को भी इसने किस में स्प्लिट कर दिया, डबलेट। तो देखो आपके पास कितने डबलेट आए, एक ये वन डबलेट, एक ये वन डबलेट, तो आपको क्या मिले, टू डबलेट मिले, ठीक है। किसके लिए मिले आपको, एफ ए के लिए, इन दोनों के लिए आपको टू डबलेट मिले। अब जो एफ बी का स्पेक्ट्रा आएगा, इस वाले का स्पेक्ट्रा, वो इन दोनों से स्प्लिट होगा। सबसे पहले रोडियम इनको स्प्लिट करेगा इस एफ ए को, ठीक है। सबसे पहले इसने रोडियम ने सेम आपके वन दो सिग्नल दिए, एफ बी वाले की वजह से कितनी splitting होगी, तो देखो टू इंटू इनका नंबर कितना है, two into one by two plus one, तो दैट मीन कि ये कितना देंगे, ट्रिपलेट देंगे। इस एक सिग्नल को भी ये एक ट्रिपलेट में तोड़ेंगे और इस एक को भी ये एक ट्रिपलेट में तोड़ेंगे। तो आपको कितने मिले, ये ट्रिपलेट और ये ट्रिपलेट आपको कितने मिले, टू ट्रिपलेट मिले। सो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि मैंने यहाँ पे टू ट्रिपलेट लिखना मैं भूल गई थी, तो this is two doublet and two triplet. So समझ में आया, ये आपको कपलिंग कांस्टेंट जहाँ पे दिया हो वहाँ पे फर्दर कपलिंग होती है, क्योंकि ये भी nmr एक्टिव है, ये भी आपका nmr एक्टिव है, इसलिए दो सेम की splitting फिर इन दोनों के थ्रू होगी और इसकी splitting इन दोनों तीनों के थ्रू होगी, ठीक है। नेक्स्ट जो लास्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन अभी रिसेंटली ही पूछा था नेट एग्जाम में। This is also very important for the complex shown below the non fluxonial state. देखो फ्लक्सोनियल एंड नॉन फ्लक्सोनियल क्या होता है, फ्लक्सोनियल दैट मीन कि बॉन्ड कन्वर्जन होता रह रहा है, ठीक है, मॉलिक्यूल्स चेंज हो रहे हैं। Flux non fluxonial that mean कि मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर यही है जो आपको दी है वही है। तो देखो यहाँ पे जो आपको इसमें आपको बिल्कुल भी चेंजेस नहीं करने कि इसका फ्लक्सोनियल में क्या होगा, आपको सिर्फ इसी का निकालना है और आपको बताना है thirteen one P H one N M R बताना है जब आपका thirty one P bracket H I is equal to one by two है। ब्रैकेट एच का दैट मीन है कि ये जो आपका सिग्नल है प्रोटोन फॉस्फोरस का, वो इस हाइड्रोजन से क्या है, इफेक्टेड नहीं है, मतलब इसके हाइड्रोजन के थ्रू splitting नहीं है। अभी तक हमने पढ़ा था ना, जो नियरेस्ट जो भी nmr एक्टिव एटम है वो उसको स्प्लिट कर रहे थे, बट हाइड्रोजन जो यहाँ पे हाइड्रोजन है, जो यहाँ पे हाइड्रोजन है, जो पी एच थ्री के हाइड्रोजन है, इसको स्प्लिट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो फॉस्फोरस की जो splitting है वो इनसे नहीं हो रही है। तो इन्फ्लुएंस, अब देखो आपका सिग्नल कैसे आएगा। अगर आपका सबसे पहले अगर आप इसकी स्ट्रक्चर देखोगे तो इस स्ट्रक्चर कैसी है आपकी, इसकी टीबीपी लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, कुछ इसी तरह की। देखो ये दोनों एंड ये दोनों एंड ये कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर है, राइट। देखो इसकी स्ट्रक्चर कैसी है, कुछ इस तरह की। ये आपका इरिडियम, ठीक है, और ये आपके तीनों ग्रुप और ये आपके दो ग्रुप। तो ये जो आपका पी पी एच थ्री है ये कहाँ है, यहाँ पे प्रेजेंट है, और ये जो आपका पी पी एच थ्री है ये कहाँ है, यहाँ पे प्रेजेंट है। दोनों का एनवायरनमेंट कैसा है, ये एक्सियल है, ये इक्वेटोरियल है, दैट मीन ये दोनों अलग अलग है। तो ये एक टाइप का हुआ, ये दो बी टाइप का हुआ, मतलब ये आपको क्या देंगे, दो सिग्नल देंगे। तो सिग्नल तो आपको दो ही मिलेंगे, वन तो मिलेगा नहीं, तो ये तो कर दो कट। आगे बात करो, इसकी splitting कैसे होगी कि ये देखो ये एक बॉन्ड छोड़ के इससे अटैच है, राइट। तो यहाँ पे इसकी splitting किससे होगी, इस फॉस्फोरस के थ्रू, इसकी splitting होगी इसके थ्रू। तो जब आप दोनों के लिए निकालोगे तो पी ए और पी बी आपको दोनों के लिए क्या मिल रहे हैं, टू डबलेट्स मिल रहे हैं। सो मोस्टली सिर्फ इसमें एक ही चीज़ समझने की थी कि यहाँ पे टू डबलेट मिल रहे हैं। मेनली क्या होता है कि हम वन डबलेट कर देते हैं, सिर्फ यहाँ पे स्ट्रक्चर समझने की ज़रूरत है कि दोनों ही अलग अलग है। अगर आपको इसकी स्ट्रक्चर पता है कि एक इक्विटोरियल है एक एक्सियल है, तो दोनों क्या देंगे, दो डिफरेंट सिग्नल देंगे, एक ही डबलेट नहीं देंगे, दोनों सेम नहीं होंगे। तो ये मेरे कुछ inorganic spectroscopy से क्वेश्चंस लिए थे, होपफुली आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगे अपकमिंग एग्जाम के लिए। Wish you very all the best and thank you for watching.